हमारे देश में एक ऐसी वारदात को अंजाम दे दिया गया था जिसमें दिल्ली से लेकर मध्य प्रदेश तक सनसनी फैल चुकी थी। लोग कहने लगे थे कि अगर मन में लालच आ जाए तो घर परिवार दिल के कितना ही करीब क्यों ना हो, कोई भी सगा नहीं होता। आज की कहानी ऐसे ही एक केस के बारे में है, जब एक लड़की अपने ही गांव में आकर लापता हो गई और यहाँ रहने वाले लोगों को इसकी कोई भी फिक्र नहीं थी। और फिर भी ये केस किस तरीके से सुलझाया गया, जानेंगे आज की पूरी स्टोरी के बारे में कि ये लड़की कौन थी, इसके साथ क्या हुआ था, किसने इसके साथ ये सब किया। तो आप ऐसे ही एंड तक इस वीडियो में बने रहिएगा। उससे पहले अगर आप आज इस चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, साथ में नोटिफिकेशन बेल आइकन को दबाना बिल्कुल भी मत भूलिएगा। मेरी Instagram आईडी आपकी स्क्रीन के ऊपर है, इसका लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है, जाइए और जल्दी से Instagram आईडी को भी फॉलो कर लीजिए और कमेंट में पिक में लिखना बिल्कुल मत भूलिएगा। आज मैं जिस केस के बारे में बात करने वाला हूं उस विक्टिम का नाम है लीना शर्मा। आज की ये कहानी शुरू होती है भारत की राजधानी दिल्ली से। दिल्ली में ही एक वसंत कुंज नाम का इलाका है। इसी इलाके में एक लड़की रहा करती थी, इनका नाम था लीना शर्मा। दिल्ली में ही अमेरिकन एम्बेसी एक स्कूल है और एक समय पर इसी स्कूल में लीना शर्मा असिस्टेंट मैनेजर थी। बाद में इन्होंने कुछ कारणों के चलते ये जॉब छोड़ दी। फिर इन्होंने एक प्राइवेट कंपनी में एक अच्छी पोस्ट पर जॉब करनी शुरू कर दी। इन्होंने फॉरेन ट्रेड में डिग्री हासिल की थी। ये एक अच्छी स्विमर भी थी। आप लोग इसी बात से अंदाजा लगा सकते हैं कि ये लड़की नौ बार नेशनल लेवल पर खेल चुकी थी। वैसे तो लीना का परिवार मूल रूप से मध्य प्रदेश के होशंगाबाद का रहने वाला था। यहीं पर सोहागपुर थाना क्षेत्र के अंतर्गत आने वाले डूडा दे नामक गांव के अंदर लीना की सत्तर एकड़ जमीन थी। लीना की एक बड़ी बहन भी थी, हीना शर्मा। इनकी शादी हो चुकी थी। इनके पति बेंगलोर में कुछ जॉब करते थे। लीना और हीना के हिस्से में पैंतीस पैंतीस एकड़ जमीन आई थी। बाद में हीना और उसके पति डोडा दे गांव में आकर रहने लगे। आखिरकार ये बेंगलोर छोड़कर डोडा दे गांव में क्यों आकर रहने लगे, ये बात तो आज तक पता नहीं चली, ये तो अब इन्हें ही पता। लेकिन लीना दिल्ली में ही रहा करती थी और अपनी जॉब कर रही थी। इसके हिस्से की पैंतीस एकड़ जमीन ऐसे ही गांव में पड़ी हुई थी। इसके ऊपर कोई भी बाउंड्री वगैरह कुछ भी नहीं बनाया गया था, जिससे सरकारी तौर पर ठोस सबूत बना दिया जाए कि लीना के हिस्से में यहां से लेकर यहां तक की जमीन आती है। लीना के एक सगे मामा जी भी इसी डोडादे गांव में रहा करते थे। इनका नाम था प्रदीप शर्मा। ये ब्लॉक कांग्रेस अध्यक्ष थे। गांव में इनका काफी ज्यादा दबदबा भी था। प्रदीप शर्मा अपनी भांजी लीना के हिस्से की करीब ग्यारह एकड़ जमीन पर खेती किया करता था। वो सब्जियां उगाया करते थे। हालांकि इन्हें ऐसा नहीं करना चाहिए था, लेकिन फिर भी ये ऐसा किया करते थे। लीना को ये लगता था ये मामा जी हैं, जमीन की देखभाल कर रहे हैं, सब्जियां उगा रहे हैं। वैसे ये सब्जियों के कुछ पैसे लीना को भी भेज दिया करते थे। सब कुछ ऐसे ही बड़े ही आराम से चल रहा था। लीना के माता पिता ही पहले मर चुके थे। इस दुनिया में बड़ी बहन के अलावा लीना का कोई भी गार्जियन नहीं था। जो भी लोग गांव में थे, बड़ी बहन, मामा जी और भी जो दूर के रिश्तेदार थे वो तो अपना अलग रहा करते थे, लेकिन जो इसके बहन और मामा जी थे यही इसकी जमीन की देखरेख किया करते थे। एक दिन लीना ने सोचा कि इसके हिस्से की इतनी सारी जमीनें गांव में ऐसे ही पड़ी हुई हैं, क्यों ना उनकी लीगली फेंसिंग करा ली जाए, बाद में धीरे धीरे करके उन्हें बेच दूंगी और यहीं पर दिल्ली में या फिर जयपुर में जमीन लेकर सेटल्ड हो जाऊंगी। उम्र भी इसकी बढ़ रही थी तो लीना यहाँ अपनी शादी के बारे में भी सोचने लगी थी। अब तो इसके बारे में सोचने वाला कोई भी नहीं था, जो थी यही थी, यही अपने भविष्य का फैसला कर सकती थी। लीना के कुछ दोस्त भी थे, जो भी कुछ लीना के दिमाग में चला करता था ये हमेशा अपने दोस्तों से उन बातों का जिक्र किया करती थी, जो कि लीना के हिस्से में 35 एकड़ जमीन में से 11 एकड़ पर मामा खेती किया करते थे। इसीलिए लीना को थोड़ी चिंता हुई कि उन्हें कैसे कहा जाए कि वो खेती सिर्फ अपनी जमीन पर ही करें। एक दिन ये अपने मामा को फोन करती है और जमीन की फेंसिंग के बारे में बात करती है। मामा ने बड़े ही प्यार से कहा, गांव आ जाओ और जो तुम्हारे हिस्से की जो भी जमीनें हैं वो सब कुछ देख लो, जो भी तुम्हें ठीक लगे तुम वो सब कर लो। इसके बाद 18 अप्रैल 2016 को लीना दिल्ली से भोपाल आ जाती है। भोपाल में ही इसकी कोई फ्रेंड रहा करती थी। लीना वहीं पर अपनी फ्रेंड के साथ रुक जाती है। 20 अप्रैल को इसकी भोपाल से सोहागपुर के लिए एक ट्रेन थी। ऐसा करके वो अपने गांव डोडा में पहुंच जाती है। यहाँ इसने 23 अप्रैल को 35 एकड़ जमीन का सीमांकन करवाया। इसके बाद 29 अप्रैल को फेंसिंग कराई जानी थी। फेंसिंग कराने के बाद प्रॉपर्टी का सारा झमेला लीना के लिए खत्म हो जाता, जो कि लीना काफी सालों से अपने गांव नहीं आई थी, इसीलिए वो यहाँ किसी को भी इतना जानती नहीं थी। इसने अपनी फ्रेंड की मदद से ही फेंसिंग के जितने भी सामान लगते थे वो सारे खरीदे और मिस्त्री मजदूरों का भी इंतजाम कर लिया। गांव से लीना अपने दोस्तों से हर रोज फोन पर बातें किया करती थी, मैसेजेस करती थी, चैटिंग करती थी, वीडियो कॉल करती थी, गांव में क्या क्या चल रहा है, आगे कौन सा काम करवाना है, ये सारी बातें अपने फ्रेंड्स के साथ किया करती थी। जैसे ही फेंसिंग का दिन आया, अचानक से लीना ने अपने दोस्तों से बात करना ही बंद कर दिया। अचानक से ये अपने गांव से ही गायब हो चुकी थी। गांव में रहने वाले मामा प्रदीप शर्मा और बाकी लोगों को लगा कि लीना यहाँ से चली गई है, उसको कोई काम आ गया होगा। ऐसा लगता है कि वो अपना वो काम पूरा करके वापिस यहाँ पर आकर अपनी जगह की फेंसिंग करवा ले। इधर हर रोज बात करने वाले दोस्तों को भी कॉल्स और मैसेजेस आना बंद हो चुके थे। लीना के पास दो फोन्स थे, कॉल करने पर दोनों ही फोन्स स्विच ऑफ जा रहे थे। दोस्तों ने लीना की बहन और मामा से संपर्क किया, उनसे लीना के बारे में पूछा। पता चला कि लीना यहाँ से चली गई है। दोस्त कहते हैं कि अगर वहां से लीना चली गई तो यहाँ दिल्ली में अभी तक लीना वापस क्यों नहीं आई, उसका फोन भी बंद जा रहा है। यही सब कुछ ऐसे ही चलता रहा। लीना को लापता हुए अब धीरे धीरे सात दिन बीत चुके थे। अभी तक लीना के घर वालों में से किसी ने भी पुलिस में कंप्लेंट नहीं की थी। ये शांति से बैठे रहते हैं। उधर दिल्ली में रहने वाले कुछ दोस्त वसंत कुंज पुलिस स्टेशन में लीना की मिसिंग कंप्लेंट लिखवाने के लिए पहुंच जाते हैं। जब पुलिस वालों को पता चला कि लड़की मध्य प्रदेश में गायब हो चुकी है, तब यहां पर कंप्लेंट नहीं लिखी जाती, क्योंकि ये मामला दूसरे स्टेट पर आ चुका था। और साथ ही साथ दोस्तों को यह भी बोला जा रहा था कि साथ में तुम उसके रिश्तेदार को लेकर आओ, तभी कुछ हो सकता है। दोस्तों ने कई दिनों तक पुलिस स्टेशन के चक्कर काटे, फिर भी पुलिस वालों ने कोई एक्शन नहीं लिया। यहाँ सात दिन बीत चुके थे, लड़की का कुछ भी अता पता नहीं चल पाया। लीना के घर वालों को अब यहाँ कुछ अजीब लगने लगा। इसके बाद पांच मई 2016 को मामा जी प्रदीप शर्मा सुहागपुर पुलिस स्टेशन में जाकर और अपनी भांजी लीना शर्मा की मिसिंग कंप्लेंट दर्ज करवा देते हैं। इनके अनुसार 28 अप्रैल की सुबह से लीना लापता है। उसे पूरे गांव में ढूंढ लिया गया, वो कहीं नहीं मिली। वो दिल्ली में रहती है। उसके दोस्तों ने बोला कि लीना यहाँ दिल्ली में भी नहीं आई, हमें कुछ भी समझ में नहीं आ रहा है, आप लोगों को उसे ढूंढना चाहिए। पुलिस वालों ने कंप्लेंट तो दर्ज कर ली, लेकिन केस को हल्के में लेने लगे। इन्हें लगा कि वो कहीं गई होगी और वापिस आ जाएगी। वैसे मामा वर्तमान में ब्लॉक कांग्रेस अध्यक्ष थे। अब पुलिस में कंप्लेंट लिखाने की नौबत आ चुकी थी, तो घर वालों को भी लीना की फिक्र होने लगी। दो हफ्ते यहाँ बीत चुके थे, लेकिन अभी तक पुलिस वालों ने लीना शर्मा के केस को सीरियस ही नहीं लिया। उधर दोस्तों की भी कोई सुन नहीं रहा था। इनसे सरकारी तौर पर जो कुछ भी हो सकता था उन्होंने वो सब किया, लेकिन कुछ भी हासिल नहीं हो पाया। अब तो इसके बाद इन दोस्तों के पास सिर्फ एक ही ऑप्शन बचता था, सोशल मीडिया का सहारा लेना। सभी दोस्त मिलकर एक फेसबुक पेज क्रिएट करते हैं। इसका नाम रखा गया सेव लीना शर्मा। इसके बारे में वो लोग इस पेज पर लीना के बारे में पोस्ट करने लगे कि लीना इतने तारीख को यहाँ गई थी, इतने दिन बात हुई और फिर अचानक से मैसेजेस और कॉल आने बंद हो गए। ये लीना के बारे में हर तरह की जानकारी पोस्ट करने लगे, जिससे लीना को ढूंढने में मदद मिल सकती थी। साथ में ये पुलिस वालों के साथ हुए उस एक्सपीरियंस के बारे में भी शेयर करने लगे। धीरे धीरे ये पेज ग्रो होने लगा, लोग जुड़ने लगे। भोपाल के दोस्तों ने भी इसमें मदद की। लोग एमपी पुलिस को टैग तक करने लगे। कुछ ही दिनों में इस फेसबुक पेज पर मध्य प्रदेश के बड़े ऑफिसर्स की नजर पड़ जाती है। इन्हें पता लगा लीना शर्मा नाम की एक लड़की सुहागपुर थाना क्षेत्र से लापता हो चुकी है। अभी तक पुलिस वालों ने इसमें कुछ ठोस कदम नहीं उठाए हैं। इन्हें यह लगने लगा कि अगर केस में ध्यान नहीं दिया गया तो लोगों के सामने इनकी बहुत बदनामी होगी, लॉ एंड ऑर्डर पर सवाल उठने लगेंगे। इसके बाद ये ऑफिसर सुहागपुर थाना की पुलिस वालों के ऊपर प्रेशर बनाने लगते हैं। इनसे कहा गया कि कैसे भी करके लीना शर्मा के बारे में पता लगाओ, वरना बाद में बहुत परेशानी खड़ी हो सकती है। दोस्तों द्वारा उठाया गया ये कदम कारगर साबित हो गया। सुहागपुर के पुलिस वाले इस केस को अब सीरियस लेने लगे थे और अपनी इन्वेस्टिगेशन को ईमानदारी से शुरू कर देते हैं। लीना के मामा यानी कि प्रदीप शर्मा के अनुसार लीना 28 अप्रैल से लापता है। लीना को गायब हुए अब तक 15 दिन बीत चुके थे। इसका फोन नंबर लेकर इसे सर्विलांस पर लगाया गया। पहले तो लीना के दोनों फोन नंबर्स बंद आ रहे थे। जब भी इन्हें फोन किया जाता तो ये स्विच ऑफ का संकेत दिया करते थे, लेकिन खुशकिस्मती से लीना का एक फोन एक्टिव हो चुका था। सर्विलांस के जरिए यह पता चला कि लीना का फोन होशंगाबाद डिस्ट्रिक्ट के अंतर्गत आने वाले पिपरिया नामक इलाके में एक्टिव है। ये इंफॉर्मेशन मिलते ही पुलिस वालों की एक टीम को पिपरिया भेजा जाता है। यहाँ लोकेशन के हिसाब से पता लगाते लगाते वो इंसान मिल चुका था जिसके पास लीना शर्मा का फोन पाया गया। पुलिस वाले लड़के के पास आते हैं, उससे पूछताछ की जाती है। लड़के ने कहा कि ये फोन मुझे एक ट्रेन में पड़ा हुआ मिला, घंटों तक जब कोई भी नहीं आया तो मैंने फोन को उठा लिया और अपने साथ ले गया। पुलिस वाले काफी देर तक इस लड़के से बातचीत पूछताछ करते रहे। इसके बैकग्राउंड के बारे में छानबीन की गई। पता चला कि ये कोई क्रिमिनल नहीं है, इसका बैकग्राउंड एकदम क्लीन था, इसका कोई भी क्रिमिनल रिकॉर्ड था ही नहीं। और ऐसे ही थोड़ी सी पूछताछ के बाद उससे फोन ले लिया गया और फोन लेने के बाद उस लड़के को छोड़ दिया गया। वो जो लीना का दूसरा फोन था उसके बारे में कहीं पता ही नहीं चल पाया। अब मिले हुए फोन को कंट्रोल रूम में लाकर इसकी कॉल डिटेल्स निकलवाई जाती हैं। लीना अपने आखिरी दिनों में जिससे भी फोन पर बात की थी वो नंबर सारे सेव थे, सभी लीना के जानने वाले लोग थे। लेकिन इसकी सबसे आखिरी बात जिस नंबर पर बात हुई थी वो एक अननोन नंबर था, वो नंबर सेव नहीं था। पुलिस वालों ने सोचा कि अगर इस नंबर के बारे में पता कर लें तो शायद लीना से रिलेटेड कुछ सुराग उन्हें मिल सकता है। उन्होंने इसके बाद इस अननोन नंबर की सारी इंफॉर्मेशन निकाल ली। पता चला कि ये नंबर किसी ऑटो ड्राइवर का है। इस ऑटो ड्राइवर को पुलिस वाले ढूंढने लगे और उसके बाद उसे पुलिस स्टेशन लाया गया। ऑटो ड्राइवर कहता है कि हाँ, मैं लीना को जानता हूँ, उनतीस अप्रैल को मैंने उसे डोडा दे गांव में लाकर छोड़ा था। इसकी ये बात सुनकर पुलिस वाले एकदम हैरान रह चुके थे, क्योंकि मामा प्रदीप शर्मा की मिसिंग कंप्लेंट में उन्होंने ये कहा था कि लीना 28 अप्रैल की सुबह से लापता है और ये ड्राइवर कह रहा है इसने उनतीस अप्रैल को लीना को डोडा दे गांव में लाकर छोड़ दिया था। पुलिस वाले ऑटो ड्राइवर से कहते हैं कि तुम झूठ बोल रहे हो, तुम सच सच बताओ कि तुमने कब लीना को यहां पर छोड़ा था। ऑटो ड्राइवर बिल्कुल कॉन्फिडेंस से बोल रहा था कि उनतीस अप्रैल को मैंने उसे ड्रॉप किया था। उसको यह बात बहुत अच्छे से याद थी क्योंकि लीना ने उसका नंबर ले रखा था और यही ड्राइवर थे जो गांव तक लीना को ड्रॉप करने आए थे। इन्होंने उनतीस अप्रैल को भी ड्रॉप किया था। अब पुलिस वाले दोबारा सोचते हैं कि लीना की आखिरी बार इसी ऑटो ड्राइवर से बात हुई थी, तो इन्होंने तुरंत लीना इस ऑटो ड्राइवर की कॉल डिटेल को ध्यान से देखा। ये देखते ही पुलिस वाले एकदम चौंक उठते हैं। इनकी फोन पर आखिरी बार बात करने वाली डेट उनतीस अप्रैल की सुबह आठ बजे के आसपास की ही थी। तो यहाँ पर पुलिस वालों को एहसास हो गया कि लीना के मामा ने रिपोर्ट में गलत डेट लिखवाई है या फिर उन्होंने ऐसा अनजाने में किया या फिर जानबूझकर, ये तो उनसे अब पूछने पर ही पता चल सकता था।
अभी भी लोग फेसबुक ग्रुप में लीना की गुमशुदगी के बारे में बात कर रहे थे। पुलिस वाले इस ग्रुप में विजिट करते हैं कि शायद यहाँ से उन्हें कोई सुराग मिल जाए। ग्रुप में लीना शर्मा के कुछ खास दोस्त भी मौजूद थे। ये दोस्त अपनी फ्रेंड के गायब होने के इसके मामा को जिम्मेदार ठहरा रहे थे। लीना पिछले कई सालों से जमीन की वजह से तनाव में रह रही थी, क्योंकि इसके मामा जबरदस्त लीना की जमीन पर खेती कर रहे थे। मामा के साथ लीना के कुछ प्रॉपर्टी डिस्ट्रीब्यूट भी हाई कोर्ट में चल रहा था, क्योंकि उन्होंने लीना की जमीन के कुछ हिस्से पर कब्जा सा कर रखा था। साथ में लीना ने कोर्ट में कंप्लेंट भी फाइल कर रखी थी। इन सब के बावजूद अगर लीना गांव में आए और अचानक से गायब हो जाए तो शक किस पर जाना चाहिए? पुलिस वालों के मन में ऑलरेडी मामा जी को लेकर शक पैदा हो ही रहा था, क्योंकि उन्होंने लीना के गायब होने की गलत डेट बताई थी। ऊपर से फेसबुक ग्रुप में लीना के दोस्तों की ये सारी बातें। उसके बाद पुलिस वाले बयान दर्ज करने के बाद प्रदीप शर्मा को पुलिस स्टेशन में बुला लेते हैं। मामा जी पुलिस स्टेशन में आते हैं और इनका यह कहना था कि लीना 28 अप्रैल को भोपाल से यहां पर आई थी, उसको अपनी जमीन की फेंसिंग करवानी थी, वो यहां पर आई और फिर अचानक से कहीं चली गई। पुलिस वाले आगे मामा जी से ऐसे सवाल पूछते हैं कि प्रदीप शर्मा यानी कि लीना के मामा जी प्रेशर में आ जाएं। पुलिस ऑफिसर्स ये पूछते हैं कि आपको कब एहसास हुआ कि लीना गायब हो चुकी है, आप लोगों ने इतनी लेट रिपोर्ट को क्यों लिखवाया, उसके गायब होने के बाद आपने क्या क्या किया, क्या आपको उसके गायब होने की डेट अच्छे से याद है भी या नहीं। लीना शर्मा 29 अप्रैल, 27 अप्रैल या 30 अप्रैल को भी गायब हो सकती थी। मामा जी पूरे कॉन्फिडेंस से बोल रहे थे कि लीना 28 अप्रैल से ही लापता है, इन्हें बहुत अच्छे से याद है। अब पुलिस वाले यहाँ अपनी असली इंटेरोगेशन को शुरू करते हैं। प्रदीप शर्मा के सामने वो सारी चीजें रखी गई जिसकी कल्पना इसने कभी भी नहीं की थी, जो शायद ये सोच भी नहीं सकता था कि पुलिस वाले ये भी पता कर सकते हैं। इसमें लीना का फोन था, लीना के दोस्तों की बातें थी, ऑटो ड्राइवर का बयान भी मौजूद था, ऐसे ही बहुत सारी चीजें थी। इन सभी चीजों को देखकर प्रदीप शर्मा टूट चुका था। उसने अपना गुनाह कबूल कर लिया। उसने अपने दो साथियों के साथ मिलकर लीना शर्मा का मर्डर कर दिया था। कहानी कुछ इस प्रकार थी। लीना शर्मा के माता पिता के पास करीब 70 एकड़ जमीन थी। इसमें से 35 एकड़ बड़ी बेटी हीना शर्मा और 35 एकड़ छोटी बेटी लीना शर्मा की थी। बचपन में ही इनके पिता की मृत्यु हो चुकी थी और जब बच्चे थोड़े बड़े हुए तो 2004 में माताजी की भी मृत्यु हो चुकी थी। इसके बाद लीना शर्मा अपने पढ़ाई और कैरियर के लिए दिल्ली चली जाती है। हीना ने अपने पति के साथ मिलकर अपने हिस्से की जमीन का सारा हिसाब किताब ठीक कर लिया था। रह गई यहाँ पर लीना। वैसे लीना अपनी बड़ी बहन की लीगल एडवाइजर भी थी। लीना की जमीन में से 11 एकड़ जमीन पर मामा जी ने सब्जियां उगाना शुरू कर दिया था। लीना को लगा कि मामा जी जमीन की देखभाल कर रहे हैं, इसीलिए ये निश्चिंत होकर दिल्ली में रह रही थी और अपनी जॉब कर रही थी, जो कि लीना की सारी पैतृक प्रॉपर्टी मामा जी के देख रेख में थी। इसी बात का फायदा उठाकर मामा जी ने धोखे से कुछ प्रॉपर्टी पर कब्जा कर लिया था।
और जब इस बात की खबर लीना को हुई तो ये केस कर देती है। ये केस हाई कोर्ट में चल रहा था। लीना ने कंप्लेंट भी की थी। एक दिन ये अपने मामा जी को फोन करके बोलती है कि जमीन की फेंसिंग करवानी है। मामा जी को लगा कि ये इतने दिनों से सब्जी उगा रहे हैं, अब ये जमीन इनकी हो चुकी है। इन्होंने आगे सोचा कि लीना ने अगर फेंसिंग करवा लिया तो ये जो 11 एकड़ जमीन है वो उसकी हो जाएगी, सब कुछ यहाँ मामा के हाथ से चला जाएगा। मामा की लीना की प्रॉपर्टी के ऊपर बहुत गंदी नजर थी। मामा इसे कॉल पर बोलते हैं कि गांव आकर अपना जो करना है वो तुम सब कुछ कर सकती हो। फिर लीना 18 अप्रैल को दिल्ली से भोपाल आती है। यहाँ ये अपनी फ्रेंड के घर पर रुकती है और फिर 20 अप्रैल को ट्रेन से सुहागपुर पहुंची। 23 अप्रैल को लीना ने अपनी जमीन का नामांकन करवाया। उसके बाद 29 अप्रैल को फेंसिंग की डेट रखी गई। जमीन का समांकन कराने के बाद लीना वापस से भोपाल अपने फ्रेंड के घर पर चली जाती है। यहाँ इन्होंने फेंसिंग करवाने का सारा मटेरियल खरीदा, मजदूरों का इंतजाम किया। सारी तैयारियां करने के बाद 29 अप्रैल की सुबह लीना ऑटो ड्राइवर के साथ गांव में पहुंच जाती है। यहाँ पर मजदूर और जो लीगल कर्मचारी थे वो भी यहाँ पर आ चुके थे, जिनकी देखरेख में ये सब कुछ होना था। अब काम शुरू होने ही वाला था, तभी इसी समय मामा जी अपने दो सहयोगियों के साथ यहाँ पर पहुंच जाते हैं। इन्होंने लीना से कहा कि अभी फेंसिंग क्यों करवा रही हो, मैं भी कुछ दिनों में फेंसिंग करवाने वाला हूँ, तुम्हारी भी फेंसिंग करवा दूंगा, तुम्हें बार बार यहाँ पर आकर परेशान होने की जरूरत नहीं है। लीना को लगा कि मामा जी ठीक बोल रहे हैं, आखिर है तो मामा ही, मेरे बारे में हमेशा भला ही सोचेंगे। लीना अपने मामा जी की बात मान गई। इसके बाद मजदूरों की मदद से फेंसिंग का सारा सामान पास ही के एक पड़ोसी के पास सुरक्षित रखवा दिया जाता है, ताकि जब भी जरूरत पड़े तो इसे यूज किया जा सके। फिर लीगल ऑफिसर्स और मजदूर अपने अपने काम पर चले जाते हैं। अब यहाँ पर बच गए मामा, इनके दोनों नौकर और लीना। मामा ने पहले ही अपने दोनों नौकरों को सारी चीज समझा दी थी कि उन्हें क्या क्या करना है। मामा लीना से बात करने के बहाने एक झोपड़ी के पीछे लेकर चले जाते हैं। दूर दूर तक खेत ही खेत दिख रहे थे। मामा लीना से यहाँ कहते हैं कि तुम फेंसिंग मत कराओ, मैं इतने दिनों से तुम्हारे 11 एकड़ जमीन पर खेती कर रहा हूँ, वो तुम मुझे दे दो। लीना ने ऐसा करने से साफ इनकार कर दिया था। इसके बाद पीछे से एक नौकर अपने हाथ में पत्थर लेकर आया और लीना के सर पर जोरदार वार कर दिया। लीना जमीन पर नीचे गिर गई। उसके बाद मामा और दूसरा नौकर लाठी से लगातार लीना को पीटना शुरू कर देते हैं। मामा ने पहले वाले नौकर से बोला कि ट्रैक्टर लेकर आओ। जब तक वो ट्रैक्टर लेकर आया और इधर मामा ने अपनी भांजी का गला दबाकर उसे खत्म कर दिया था। ट्रैक्टर में शव को रखा गया, साथ में नमक और यूरिया के पैकेट्स भी रखे गए। इसके बाद ये चार किलोमीटर दूर एक जंगल में जाते हैं और इसके बाद यहाँ पर एक नाला मौजूद था। गर्मी के मौसम में यहाँ का पानी एकदम सूख चुका था। इसी नाले में तीनों ने खुदाई की, गड्ढा बनाया। फिर मामा ने लीना के सारे कपड़े उतार दिए ताकि शव की यानी कि उस डेड बॉडी की लीना की पहचान ना हो पाए। इसके बाद शव को गड्ढे में फेंक दिया गया ऊपर से नमक और यूरिया भी छिड़का गया ताकि शव जो था वो जल्दी से जल्दी गल सके। ये 29 अप्रैल की दोपहर की बात है। फिर इन्होंने उस गड्ढे को मिट्टी से ढक दिया। उसके बाद लीना के जो दोनों फोन थे वो लीना से ले लिए गए। आप लोगों को शायद याद होगा कि अजय देवगन की यहाँ पर एक मूवी आई थी जिसका नाम था दृश्यम। इस मूवी में जिस तरह से कत्ल करने के बाद फोन को ट्रक में फेंका गया था, ठीक इसी तरह से मामा ने अपने दोनों मजदूरों के साथ मिलकर लीना के दोनों फोन्स को ट्रेन के अलग-अलग डब्बों में फेंक दिया। उसके बाद ये अपने अपने घर पर आ चुके थे। एक हफ्ते तक ये वेट करते रहे ताकि बॉडी गल जाए, क्योंकि अगर जैसे तैसे पुलिस वाले लीना की डेड बॉडी को ढूंढ भी लेंगे तो पहचान ना हो पाए। ये सारी घटना सुनने के बाद पुलिस वालों ने दोनों नौकरों को भी अरेस्ट कर लिया। यहाँ पर बता दूं कि 5 मई को मामा जी और लीना की बड़ी बहन साथ में पुलिस स्टेशन गए थे लीना की मिसिंग कंप्लेंट फाइल करवाने के लिए। अब यहाँ पर तीनों अपराधियों को अरेस्ट कर लिया गया था। इन्हें उस जंगल में ले जाया गया जहां पर इन्होंने लीना की डेड बॉडी को दफनाया था। पुलिस वाले इनके जरिए उस डेड बॉडी को बरामद कर लेते हैं। काफी हद तक शव बिल्कुल ही गल सड़ चुका था। उसके बाद शव के पास से अंगूठी जैसे कई गहने भी मिले। उस डेड बॉडी को हॉस्पिटल में भेज दिया गया। पहचान के लिए लीना की बहन के ब्लड सैंपल भी लिए गए ताकि फोरेंसिक वाले इनके डीएनए को आपस में मिला सके कि ये डेड बॉडी सच में लीना की है भी या नहीं। बाद में इन डीएनए को मैच किया गया और ये डीएनए दोनों मैच हो चुके थे, यानी कि लीना शर्मा और उसकी बड़ी बहन हीना शर्मा के, इन दोनों के आपसी में डीएनए एकदम 100% मैच हो चुके थे। लीना के दोस्तों के अनुसार लीना की बड़ी बहन भी इस साजिश में इन्वॉल्व हो सकती थी, क्योंकि उसने अपनी बड़ी बहन के गायब होने पर भी मिसिंग कंप्लेंट फाइल नहीं करवाई थी। कई दिनों बाद जाकर ये पुलिस वालों के पास गई और मिसिंग कंप्लेंट को लिखवाया। दोस्तों ने इनसे बोला था कि वो गायब है, फिर भी ये एकदम शांत रही। इसका क्या कारण था? तो इसीलिए पुलिस वाले लीना की बड़ी बहन हीना शर्मा के ऊपर भी शक जता रहे थे। लीना की लापता के समय उसकी बहन से ज्यादा उसके दोस्त परेशान थे। बड़ी बहन हमेशा लीना को जमीनी विवाद से दूर रहने की नसीहत दिया करती थी। शायद इनकी भी नजर लीना की प्रॉपर्टी पर थी, क्योंकि लीना के पास अपनी बड़ी बहन से ज्यादा प्रॉपर्टी थी। इनके पास 35 एकड़ जमीन के साथ साथ 7000 स्क्वायर फीट का एक घर था। लीना की दो मौसियों ने भी अपनी प्रॉपर्टी की आखिरी वारिस लीना को बनाया था। नाना ने भी अपनी प्रॉपर्टी का कुछ हिस्सा लीना को दे दिया था। तो शायद ये भी हो सकता है इसी जलन के कारण के सारे लोग सारी अपनी अपनी प्रॉपर्टी लीना के नाम करते जा रहे हैं। तो इसीलिए शक जताया जा रहा है कि लीना की बड़ी बहन भी लीना के मर्डर केस में शामिल हो सकती है। जब लीना का शव मुर्दा घर में रखा गया था तब हीना अपनी बड़ी बहन को देखने के लिए गाड़ी से आई थी, लेकिन ये अपनी गाड़ी से नीचे ही नहीं उतरती।
इनके पति का यह कहना था कि सत्रह महीने के बच्चे की वजह से ये बाहर नहीं आ पाएंगी। गाड़ी में बैठे बैठे ही बहन ने सारी कागजी कार्रवाई की। उसके बाद ये शव उन्हें हैंड ओवर कर दिया गया ताकि लीना का अंतिम संस्कार किया जा सके। कुल मिलाकर दोस्तों का शक मामा जी के साथ साथ लीना की बड़ी बहन पर भी जाता था। मामा जी और बाकी दो लोगों पर कोर्ट में ट्रायल शुरू हो जाता है। इनके खिलाफ सारे सबूत मिल चुके थे। इन्होंने अपना अपना जुर्म भी कबूल कर लिया था। फिर भी ट्रायल के नौ महीनों बाद मामा को यहाँ बेल मिल चुकी थी और ग्यारह महीने बाद दोनों नौकर भी बेल पर बाहर आ चुके थे। कोर्ट में सुनवाई चलती रही। दो हज़ार तेईस में सेशन कोर्ट ने इन तीनों को उम्र कैद की सजा सुना दी। इस ट्रायल के दौरान मामा का परिवार लीना के खेत में सब्जियां उगा रहा था, खेती बाड़ी कर रहा था। लीना के वकील ने जब यह मुद्दा कोर्ट में उठाया तो कोर्ट ने आदेश दिया कि जो भी लीना का सबसे नजदीकी रिश्तेदार है, जिसके साथ लीना का खून का रिश्ता है, वो सारी लीना की प्रॉपर्टी उस रिश्तेदार को दे दी जाए। देखा जाए तो सबसे करीबी रिश्तेदार यहाँ लीना की बड़ी बहन हीना शर्मा ही है। तो ये थी पूरी कहानी लीना शर्मा मर्डर केस के बारे में। अब आप लोगों की इसके बारे में क्या राय है, अपनी अपनी राय मुझे कमेंट सेक्शन में जरूर दीजिएगा। और साथ ही अगर आज आप इस चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, साथ में नोटिफिकेशन बेल आइकन को दबाना बिल्कुल भी मत भूलिएगा। मेरी Instagram आईडी आपकी स्क्रीन के ऊपर है, जाइए जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब करने के बाद Instagram पर आकर इसे भी जरूर फॉलो कर लीजिए। Instagram पर भी मेरे हजार फॉलोअर्स होने ही वाले हैं, आप जल्दी से आइए और वहां भी अपना सहयोग मुझे दीजिए। खैर, पिछली वीडियो का शाउट आउट सिख कुड़ी को, comment pick me to get a shout out in next video. मिलते हैं ऐसी ही एक और चौंका देने वाली इंटरेस्टिंग स्टोरी के साथ।